थोड़ा सा जूनियर ओवरमैन का रिपोर्ट भरवा दो प्लीज। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, ओवरमैन का भी आपको रिपोर्ट भरवा रहे हैं आज, उसी की आज ओवरमैन अंडरग्राउंड, क्योंकि एक ओवरमैन का रिपोर्ट बुक हम लोगों ने एनसीएल की क्लास के समय कर लिया था। नेक्स्ट आज हम लोगों को ओवरमैन रिपोर्ट बुक कौन सी भरनी है, अंडरग्राउंड, और same as per Mining Sirdar, ठीक है। अच्छा, मेरा एक कहना है कि जो भी स्टूडेंट्स हिंदी मीडियम के हैं, ठीक है, अभी जो मैं बात बोल रहा हूँ वो मैं हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए बोल रहा हूँ कि आप लोग एक बुक है आ, सफल Mining sirdar एलसी काकू की, हिंदी वालों के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है। इंग्लिश वालों के लिए तो काफ़ी इसको काफ़ी कुछ है, ठीक है, लेकिन मैं हिंद ये, ये बात सिर्फ और सिर्फ हिंदी वालों के लिए बोल रहा हूँ, क्योंकि वह बुक इन लोगों के लिए काफ़ी कंटेंट थोड़ा कम रहता है हिंदी वालों के लिए। वैसे तो Mining Gyan ने अच्छे से अच्छा करने की कोशिश की है, मुजफ्फर सर और विनोद सर तो हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ाते ही हैं, तो इस कारण से मैं बोल रहा हूँ आप लोगों को कि सफल Mining sirdar करके एक बुक है, उसको आप लोग प्रीफर करिए, अच्छी बुक है, काफ़ी डीपली उसमें दिया हुआ है, अच्छी बुक है, ठीक। नेक्स्ट चलिए चालू करते हैं अपन लोग। ठीक है, Mining sirdar सफल बुक के बारे में बता दिया। नेक्स्ट है आपका, सबसे पहले देखिए ये आपकी है डेली रिपोर्ट, ठीक है, daily report inspection of sirdar of underground working of a mine regulation 129 sub regulation number 8, ठीक है, इस चीज को अच्छे से देख लीजिएगा इन सीएमआर 2017। आज हम अपने को mining sirdar of underground working और सेम ओवरमैन अंडरग्राउंड वर्किंग, ये दो रिपोर्ट अपने को आज कंप्लीट करनी है। और कल सारे रिपोर्ट से टोटल 50 क्वेश्चंस मैंने तैयार किए हुए हैं, वह क्वेश्चंस बैंक आपको कल मिल जाएगी। कल आप लोगों का टेस्ट भी है इसी के साथ में ही। वो बुक अपडेट नहीं है जी, बिल्कुल वो बुक अपडेट नहीं है, ये मैं हिंदी मीडियम के लिए बताया था, वह बुक अपडेट नहीं है, ये बात सही है, लेकिन जिनको थियोरेटिकल नॉलेज की कमी है, शॉर्ट फायरिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आ रही हैं, है ना, तो वैसे तो Mining Gyan में सारे कुछ बताया ही जाएगा, लेकिन वह बुक मुझे जो लगा कि बहुत ही छोटे में, जो बोलते हैं शॉर्ट नोटिस, शॉर्ट फॉर्म में लिखा हुआ है, इसलिए मैंने आपको वो बुक बोला है। सूरज कुमार जी, चलिए क्लास चालू करते हैं। आज वैसे भी आप लोगों की क्लास, विनोद सर क्लास भी नहीं हुई है।
नेक्स्ट देखिए, अब आपने यहाँ पास आ गया कि रेगुलेशन नंबर 1298 के अंदर आपको ये सारी चीजें हैं। अब ये बताने की जरूरत तो नहीं है आपको। सबसे पहले आपका क्या आएगा कि I the undersigned being a person duly appointed and authorised, ठीक है, for the purpose as required under regulation number 48, ठीक है, and 129 are hereby declare that I have carefully examine the working. ये चीज मैंने बताई हुई है कि मैं इस चीज को साइन करता हूं कि बीइंग ए पर्सन मुझे जो चीज अपॉइंट किया गया है और साथ में जो ऑथराइज किया गया है किस पर्पस के लिए, वह पर्पस जो कि रेगुलेशन नंबर 48 और 1298 के अंदर लिखी गई है, वह सारी की सारी मेरे द्वारा एग्जामिन की गई है और एग्जामिन करने के साथ ही वह रिपोर्ट में मेरे द्वारा इसमें भरी जा रही है, मेरे द्वारा भरी गई है। सबसे पहले आपका क्या है, नेम ऑफ माइन। अब आप नेम ऑफ माइन कर तो आप लिख ही सकते हैं कि भैया आप कौन से अंडरग्राउंड माइंस में हैं। तो मैं लिखता हूं सबसे पहले कि मैं वेस्ट झगड़ाखन, वेस्ट झगड़ाखन, ठीक है। नेम ऑफ डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट का यहाँ नाम डाल दीजिए, ठीक, डिस्ट्रिक्ट का नाम आप डाल दीजिए thirteen east. Name of seam, मान लीजिए वहां पर तीन सीम है तो फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो मान लीजिए सेकंड सीम में अभी आप काम कर रहे हैं, सेकंड सीम का नाम। यहाँ पास आप डेट डाल देंगे, यहाँ शिफ्ट आवर्स डाल देंगे और शिफ्ट आप फर्स्ट शिफ्ट कर रहे हैं कि सेकंड शिफ्ट, ये चीज़ें कॉमन है। ये चीज़ें जो ऊपर की हैं, ऊपर की ये चीज़ें जो ये नाम, डिस्ट्रिक्ट, नेम, ये चीज़ें जो चीज़ें आपने शॉर्ट फायरर में पढ़ा है या फिर आपने ओवरमैन या फिर Mining sirdar ओपन कास्ट में जो पढ़ा है, वो चीज़ें यहाँ पास कॉमन है। अब आते हैं डिस्ट्रिक्ट एग्जामिनेशन, ठीक है। तो मैंने इसको बताया हुआ है कि first inspection, second inspection, third inspection, आठ घंटे में आपने जितनी बार इंस्पेक्शन किया है और जितनी देर के लिए किया है, ठीक है, तो उसका टाइमिंग आप डालेंगे। जैसे कि मान लीजिए आप सेकंड शिफ्ट गए हैं, सेकंड शिफ्ट का मतलब हो गया कि डे नाइट, ठीक है, मतलब अगर आप दो बजे दो पी एम को गए हैं तो दो पी एम से आठ घंटा होता है टेन पी एम, है ना, दो पीएम से टेन पीएम। तो मान लीजिए आपने माइंस में पहुँचा है तीन पीएम में डिस्ट्रिक्ट में पैर, क्योंकि आपको उस डिस्ट्रिक्ट में पहुँचने में आधे से एक घंटा लग गया, तो जगह का आपको ये जो डिस्ट्रिक्ट का एग्जामिनेशन है, जगह का फेस का एग्जामिनेशन जहाँ वर्किंग चल रही है, यह जानकारी एग्जामिनेशन उस चीज की मांग रहा है आपको, ठीक है ना। ये नहीं कि भैया हम अब, अब जैसे आपको अगर डिस्ट्रिक्ट में ड्यूटी दी गई है तो अब डिस्ट्रिक्ट से बाहर रोडवेज में ड्यूटी दी गई है। शिवम मिश्रा जी कहना है सर ऑनर का नाम नहीं है, भैया ऑनर का नाम नहीं है तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, जो नहीं है उसको नहीं भरेंगे। अब नेक्स्ट क्या है कि तीन पीएम से जो मैंने है वह फाइव पीएम तक एक बार इंस्पेक्शन किया, फिर मैंने आधा घंटा आराम करने के बाद फिर सेवन पीएम से नाइन पीएम तक मैंने इंस्पेक्शन किया, खत्म हो गया आपका, ठीक है। अब number of persons under my charge, ये चीज तो आपके पास है ही, कोई दिक्कत नहीं है। नंबर ऑफ पर्सन्स आप लिख सकते हैं कि भैया आपके अंदर शॉर्ट फायरर हो गया, आपके अंदर ड्रेसर हो गया, आपके अंदर ब्लास्टिंग क्रू मेंबर्स हो गए, ये सारे के सारे आपके अंदर पे ही रहेंगे। इसके साथ ही आपके अंदर एलएसडी चलाने वाला हो गया, एलएसडीएल ऑपरेटर हो गए, ठीक है, आपके साथ इसके साथ ही केबल मैन हो गया, हुआ कि नहीं हुआ भैया, ये सब हो गया ना, ये सारी चीजें आपके अंदर हो गई, ठीक है। सागर ऐसा कुछ नहीं है कि कितने कितने इंटरवल्स के लिए है, बस आपको ये है कि आपको पांच घंटे के अंदर में आधे घंटे का रेस्ट, पांच घंटा लगातार काम के, के बाद आधा घंटे का रेस्ट मिलेगा, बस, बाकी ऐसा कुछ नहीं है। सर तीन इंस्पेक्शन करते हैं मिनिमम, क्या इसमें तीन कॉलम दिया है, ठीक है, तीन तीन हो सकते हैं, इसने ऐसा कहीं भी, भी सर्कुलर में ऐसा कहीं भी नहीं लिखा हुआ है, लेकिन रिपोर्ट में अगर आपसे पूछ in how many times as per mining sirdar overman report book how many times we inspect the mines, अगर वह लिखता है कि first second third fourth option, तो आप तीन तो मार के ही आएंगे, तीन या तीन से ज्यादा, ठीक है, मिनिमम आप तीन का ऑप्शन उसमें मारेंगे। साउंड अटक रहा है सागर का कहना है, ठीक है। नेक्स्ट है, क्योंकि देखिए इसमें ऐसा कुछ डिस्क्रिप्शन नहीं है, लेकिन जो भी फॉर्मेट है तीन के हिसाब से है, वैसे कुछ कहीं लिखा हुआ नहीं है, स्पेसिफाई नहीं किया हुआ है। अब नेक्स्ट देखिए आगे आइए, अंडरग्राउंड की बात चल रही है।
Any deficiency observed in respect of number of persons, आप समझ गए कौन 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 से हो गए आपके अंदर? हाँ, रामचंद्र शाह जी अंडरग्राउंड का है। अब देखिए अंडर ऑफ पर्सन कौन कौन से हो गए, LSD operator, SDL operator, cable man, ठीक है, इसके बाद ड्रेसर, शॉर्ट फायरर, इसके बाद ब्लास्टिंग क्रू मैन, ठीक है, ये सारे के सारे आपके अंडर में हैं। इसके साथ जो बेल्ट ऑपरेटर है वहां पास, बेल्ट ऑपरेटर डिस्ट्रिक्ट के पास जहां से बेल्ट, जहां से मशीन फेस से कोयला उठा करके कहाँ डालती है, बेल्ट पे डालती है, तो बेल्ट के पास जो बेल्ट ऑपरेटर है प्लस जो जनरल मजदूर है जो बेलचा मार रहा है जिसे अपन लोग कहते हैं, तो वह भी आपके अंदर पे है। टोटल नंबर ऑफ पर्सन आप यहाँ पास मेंशन करेंगे। नेक्स्ट आता है एनी डेफिशिएंसी ऑब्जर्व्ड। देखिए अब इन चीजों के बारे में एकदम ध्यान से देखिए, क्योंकि आपका इन्हीं सबसे सवाल मैंने भी बनाया है और एनसीएल ने भी बनाया था। इसमें क्या, क्या सवाल क्या बना था एनसीएल का, अगर मैं क्वेश्चन पेपर उठा लूं तो एनसीएल में आपसे एक बहुत ही सुंदर सवाल इसी के बेस में पूछा रहा कि जस्ट अ सेकेंड, कि which particular does not need to be include in the Sirdar report. एक सवाल था एनसीएल का, आ, मैं बीच में डिस्कस कर रहा हूं आपको कि which particular does not needed to be included in the Sirdar report. पहला ओपन कास्ट था ना, इसलिए बोल रहा हूं। पहला stability of OB dump, second option था dust control, third third option था proper maintenance of haul road, और चौथा ऑप्शन था stability of ultimate pit slope. ये चार चार ऑप्शन दिए थे, ठीक है। अब ऐसा ही सेम क्वेश्चन आपका कॉलम नंबर थ्री से निकल के आ रहा है। अगर आप ध्यान दे रहे होंगे तो ध्यान दीजिए कि तीसरे नंबर कॉलम में अगर मैं आपको सेम क्वेश्चन पे बोल दूं कि which particular does not include in the Sirdar report of deficiency, first option में डाल दो ventilation, third goaf edges, second third fencing, fourth sanitation and fifth one is material required, blasting material required, blasting material required. ठीक है, ये क्वेश्चन आपको क्वेश्चन क्वेश्चन बैंक में मिलेंगे, लेकिन मैं आपको इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आप ध्यान, जो स्टूडेंट्स थोड़ा सा ध्यान नहीं देते मैं उनकी बात कर रहा हूं कि देखिए इन चीजों को आप समझते चलिए कि ये जो चीजें हैं, जो आइटम्स लिखे हुए हैं कि any deficiency observe in respect of, इसमें से कौन सी डेफिशिएंसी है जो कि ऑब्जर्व की जाएगी Mining sirdar के द्वारा। तो आपसे ये चार ऑप्शन ऐसे ही दिए हुए हैं कि ventilation, support, go phases, fencing, sanitation, ये पांचों चीजें आपके दिमाग में होनी चाहिए कि इसकी डेफिशिएंसी, क्योंकि कुछ चीजें आप जब रेगुलेशन पढ़ते हैं दिमाग में नहीं बैठती है, तो एज पर रिपोर्ट से भी आपसे पूछेगा तो आपको ये चीजें याद होनी चाहिए। सैनिटेशन, सैनिटेशन का मतलब, सैनिटेशन का मतलब होता है, सैनिटेशन का मतलब साफ सुथरा, साफ सुथरा, साफ सुथरा मतलब कोई कई लोग होते हैं ना कि अंडरग्राउंड में, में अपना मतलब फेस है वहीं पास आसपास फ्रेश हो लिए तो उससे पूरा खराब होता है माहौल। अंडरग्राउंड में तो बहुत तेज से इसकी दुर्गंध आती है। ठीक है, चलिए आपके सवाल इसीलिए बोल रहा हूँ कि इन सब इन चीज़ों को बड़े ही ध्यान से मैं एक रिपोर्ट कल आपको जब क्वेश्चंस कराऊंगा तो एक लड़, मैंने काफ़ी लोगों से रिपोर्ट मुझे भेजे हैं, कम से कम मुझे लग रहा है कि मैंने 50-60 रिपोर्ट तो चेक की होगी। काफ़ी अच्छा आप लोगों के इस तरफ से रिस्पांस है, अच्छा लगता है। तो मैंने उसे देखा, एक लड़के ने बहुत ही अच्छा Report writting भरने का तरीका और डिवीजन करने का तरीका दिखाया है, कल आपको उनको दिखाऊंगा। अब आप चलिए आ जाइए वापस से टॉपिक में आइए। मैंने क्वेश्चन बताया कि यहाँ पर से कैसे क्वेश्चंस बनते हैं, क्यों ये जरूरी है। ठीक है, अब आप वेंटिलेशन, वेंटिलेशन का मतलब कैसे आप समझेंगे? आप तो अपना क्या करने गए हैं रिपोर्ट बुक में, भैया आप तो अपना काम करने गए हैं, ठीक है, आपको एक्चुअल वहां पता कैसे कर, चलेगा कि भैया वेंटिलेशन की कमी है। क्या है, जब आप वहां पर काम कर रहे हैं तो काफी सारा स्वेटिंग होना चालू हो जाएगा। स्वेटिंग मतलब पसीना आना चालू हो जाएगा, या उमस अगर बहुत ज्यादा लगती है मतलब वहां वेंटिलेशन की प्रॉब्लम है, तो आप वहां पास डेफिशिएंसी ऑब्जर्वेशन, डेफिशिएंसी ऑब्जर्व आप बता सकते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्या है कि आपके अब डेफिशिएंसी ऑब्जर्व बता दी, मतलब डेफिशिएंसी बता दी, हाँ भैया हमको लग रहा था। तो अब नेक्स्ट काम क्या है, अब इस रिपोर्ट को जब शिफ्ट इंचार्ज द्वारा साइन किया जाएगा तो वह उसकी जानकारी मैनेजर को देगा, या फिर इसके साथ ही वह दूसरे दिन वहां का हवा को चेक करवाएगा। ठीक है, अब इसके बाद क्या है, सपोर्ट ऑफ स्ट्राटा। स्ट्राटा को जो सपोर्ट है रूफ एंड साइड्स के बीच में जो सपोर्ट दिया जाता है, ठीक है, फ्रेश रूफ को, ठीक है। अब सपोर्ट जो स्ट्राटा का सपोर्ट दिया जाता है उसके बारे में आपको यह देखना है कि जो पैटर्न पे आपको मैनेजर के द्वारा जो पैटर्न सपोर्ट के लिए बताया गया है, ठीक है, कि भैया अपने रूफ बोल्ट इस पैटर्न में छह रूफ बोल्ट फेस में लगेंगे, कि इस पैटर्न पे लगेगा, इस पैटर्न के हिसाब से रूफ बोल्ट इससे पहले वाले शिफ्ट वाले ने सही से मारा है कि नहीं मारा है, इस चीज़ को आपको जानकारी है। जहां डब्लू प्लेट की, अगर डब्लू प्लेट का सपोर्ट है तो डब्लू प्लेट का सपोर्ट है कि नहीं है, ठीक है ना। जितने डिस्टेंस, जितना एक वन एक से दूसरे का दूरी है वह सही है कि नहीं है, इस चीज़ की जानकारी आपको होनी चाहिए। और अगर उस चीज़ की किसी प्रकार की आपको डेफिशिएंसी लगती है या कमी लगती है तो आप उसका, उस चीज़ का वर्णन यहाँ पास करेंगे। अगर सब ओके है तो ओके और वेल एंड गुड, और अगर नहीं है तो आप यहाँ पास not as per manager specification या फिर एज पर रेगुलेशन, रेगुलेशन, दो मिनट, आप यहाँ पर लिखेंगे not as per specification, not as per, यहाँ पास आप लिखेंगे not as per specification, specification as CMR 2017, खत्म, या फिर एज मैनेजर, कुछ भी आप लिख सकते हैं। अब आप उसके सुधार के लिए क्या एक्शन लिए, जैसे कि आप वेंटिलेशन में हैं, वेंटिलेशन का आपने कमी बताया तो उसके सुधार के लिए आपने क्या एक्शन लिया। जैसे मान लीजिए आपने उस चीज़ की जानकारी शिफ्ट इंचार्ज को दी या उस शिफ्ट डिस्ट्रिक्ट के ओवरमैन को दी, ठीक है। सबसे पहले तो आपको Mining sirdar को किसी प्रकार की डेफिशिएंसी पाने जाने पर उसे सबसे पहले रिपोर्ट किसे करना है, ओवरमैन को, उस डिस्ट्रिक्ट का जो ओवरमैन है उसे बताना है, उसके साथ ही उसे शिफ्ट इंचार्ज को बताना है या फिर assistant manager shift in charge एक ही चीज है, उसको इस बात की जानकारी देना है। और जो भी रेमेडियल एक्शन आपके द्वारा दिया गया है, जैसे क्या होता है कई बार आ, हवा को उस जगह तक पहुंचाने के लिए टेम्परेरी सब टेम्परेरी ब्रेटिस लगाए जाते, पर्दे, टेम्परेरी जो पर्दे होते हैं वो लगाए जाते हैं, उसको तो हटाया गया है या कुछ भी किया गया, जो भी वर्क किया गया है उस सरदार के द्वारा उसकी जानकारी वो यहाँ पास देगा। सेम स्ट्राटा कंट्रोल के लिए अगर आपने होल मरवाकर या होल करके और भी सपोर्ट लगाए हैं तो वहां पास भी आपको इसकी जानकारी देनी है। गोफ एजेस, ठीक है, अगर डिप्लेयरिंग चल रहा है, कई सारे डिस्ट्रिक्ट होते हैं जहां दो डिस्ट्रिक्ट है डेवलपमेंट चल रहा है, एक डिस्ट्रिक्ट है डिप्लेयरिंग चल रहा है, तो गोफ एजेस को आपको देख के बताना है कि किस प्रकार का उसमें वर्णन, गोफ की जानकारी आपको इसमें देनी है कि जो गोफ एजेस हैं उसकी लाइनिंग सही जा रही कि नहीं जा रही है, ठीक है। ऐसा तो नहीं कि ब्लास्टिंग करके जैसे एक समय पे चार पिलर ही काटना है, उससे ज़्यादा नहीं है, तो ऐसा किसी प्रकार का आपको अगर डेफिशिएंसी दिखती है तो उसकी जानकारी यहाँ देनी है। ऐसी कोई जगह जो कि एबेंडेंट है, नहीं जाने युक्त है, यहाँ वहाँ पास किसी प्रकार का खतरा Mining sirdar द्वारा दिया जाता है तो उस जगह पर फेंसिंग है कि नहीं है, ठीक है, और सही मात्रा में है, ऐसे नहीं कि खराब हो गई है फेंसिंग, तो उसकी भी अगर कोई डेफिशिएंसी दिखती है तो वह इसकी जानकारी देगा। अगर ओके है तो ओके, और अगर ओके नहीं है तो उसको इसमें यही लिखना है कि नॉट एज पर स्पेसिफिकेशन, है ना, not as per specification as in 2017 regulation 2017, ठीक है। अब उसके अलावा आपने जो एक्शन लिया उसकी जानकारी। आप सैनिटेशन, सैनिटेशन की कोई साफ सफाई मतलब कि कहते नहीं कि वहाँ उस फेस में आसपास किसी ने किसी प्रकार के दुर्गंध या बेकार कर दिया हो, तो ऐसी जगह पे भी ओके है तो ओके, नॉट ओके है तो यहाँ पास क्या करेंगे, नॉट गुड, ठीक है, not, not as in sanitize in well position, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है, फोर्थ नंबर पे आपका आ जाएगा कि safety instruction given to a number of person. मैंने आपको बताया है कि जितने नंबर ऑफ पर्सन आप कॉलम नंबर टू में दिखाएंगे, चाहे वह कोई भी हो, L S D, S D L operator, ठीक है, चाहे वो एल एस डी ऑपरेटर हो, एस डी आर ऑपरेटर हो, केबल मैन हो, शॉर्ट फायरर हो, या फिर ब्लास्टिंग क्रू मेंबर हो, ठीक है, या फिर ड्रेसर हो, तो आप उन्हें सेफ्टी इंस्ट्रक्शन देने का काम Mining sirdar का है। उस सेफ्टी इंस्ट्रक्शन में आपके द्वारा उसके काम से related SOP, safe operating procedure के बारे में बताना है, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है, अगर आपने सबको दिया है सेफ्टी टॉक, जिसे हम सेफ्टी टॉक कहते हैं, तो उसे क्या लिखना है, गिवन टू ऑल पर्सन्स, ठीक है, पाँचवें नंबर पे आइए, any person order out of the mine for working at a place other than that assign to him. ऐसा कोई भी पर्सन, ऐसा कोई भी पर्सन जिसे कि ऑर्डर दिया गया हो उसके वर्किंग प्लेस पे वह ना करके वह किसी और जगह में अगर उसे काम में दिया गया हो, असाइन किया गया हो, तो उसकी भी जानकारी आपको यहाँ पास देना है। ठीक है, any unexperienced person working in the district and of so give name of person under whose supervision as they was placed. ऐसा कोई भी अनएक्सपीरियंस्ड आदमी जो कि उस डिस्ट्रिक्ट में काम कर रहा है तो वह सबसे पहले उस आदमी का नाम प्लस वह किसके अंडर सुपरविजन, किसके सुपरविजन में वह ऐसा काम कर रहा है, इसकी भी जानकारी आपको यहाँ पास देनी है। उस, उस आदमी का नाम, जो बंदा है, जो ना, जो है उसके साथ ही वह किसके सुपरविजन में वह काम कर रहा था, इसकी भी जानकारी आपको रिपोर्ट बुक में देनी है। नेक्स्ट है सेफ्टी मटेरियल्स। देखिए अब यहाँ से भी सेम चीज, सेम सवाल बनता है जो कि आपका इससे पहले की आपका एनसीएल में पूछा गया है कि कौन-कौन से सेफ्टी मटेरियल्स। अच्छा, मुलमोरी और सागर कहना है सर पांचवा और छठवां पॉइंट जस्ट, ठीक है, पांचवा छठवां फिर से देख लेते हैं। Any person order out of the mine for working at a place other than that assign to him. ऐसा कोई भी आदमी जिसे सरदार द्वारा ऑर्डर दिया जाता है माइंस के बाहर जाने का, क्यों? क्योंकि उसे जो काम सौंपा गया था उसे वह छोड़ करके दूसरा काम कर रहा था, इस कारण से तो ऐसे किसी भी आदमी को आपका नाम इसमें दर्ज करना है। ठीक है, पांचवा number point, any person order out of the mine, ठीक है, जिसे ऑर्डर दिया जाता है माइन से बाहर जाने के लिए, for working at a place other than that assign to him. ठीक है, जो उसे काम सौंपा गया है उसके अलावा दूसरा कोई काम, माइंस के बाहर में उसे कोई काम सौंपा गया है तो उसकी जानकारी यहाँ पास दी जाएगी और उसका नाम लिखा जाएगा। ठीक है, यहाँ पास समझ में आया? पांचवा नंबर पॉइंट समझ में आया? किसका था? मुलमुरी, जो जॉन विक्टर, जॉन विक्टर जी समझ में आया? ऐसा कोई भी आदमी जिसे कि माइंस में बाहर में काम करने के लिए भेजा गया है, जबकि उसे ऐसा किया है करके दूसरा कोई काम अरे यार अचानक पावर चला गया था, चालू करें। आ रही आ रही, अरे वो थोड़ा सॉरी टू इंटरप्ट, एक्चुअल में वो पावर चला गया था अचानक से, तो इस कारण से सारा कुछ बंद हो गया सिस्टम ही। ठीक, चलिए अपन पाँचवें नंबर पॉइंट को वापस से रिपीट करते हैं। ठीक, पांचवा नंबर पॉइंट क्या कहता है, क्या होता है, इसको आप सीरीज से समझिए। सबसे पहले आप जब जाते हैं अटेंडेंस लगवाते हैं, अटेंडेंस के बाद आपका सरफेस में काम का बंटवारा किया जाता है। जब काम का आपको बंटवारा किया जाता है तो वैसे ही जैसे एक शिफ्ट में आठ से नौ प्रोडक्शन के हिसाब से पाँच, कभी आठ, वैसे Mining Sirdar और तीन चार ओवरमैन, वो टोटली नहीं तो कई सारे अंडरग्राउंड पाँच ओवरमैन सरदार मिला के रहते हैं। ऐसे ही कई सारे वर्कर्स होते हैं। तो उन्हें क्या किया जाता है, सबसे पहले जस्ट सेकंड, फिर उन्हें क्या किया, क्या किया जाता है कि उन्हें काम का बंटवारा सरफेस से किया जाता है। तो इस पॉइंट का कहने का मतलब ये है कि Mining sirdar के द्वारा, ठीक है, Mining sirdar के द्वारा, द्वारा जब वह साइट का इंस्पेक्शन कर रहा है तो जो काम जिस आदमी को सौंपा गया है उसे छोड़कर अगर वह दूसरा कोई काम कर रहा है तो उसके पास ये पावर है कि वह उस आदमी को माइंस से बाहर जाने का ऑर्डर दे सकता है। अगर ऐसा कोई ऑर्डर उस Mining sirdar के द्वारा दिया गया है तो उसकी जानकारी इस कॉलम में उसे देनी पड़ेगी। ठीक है, अब छठवां क्या बोल रहा है कि any inexperienced person working in the district and of so give name of person under whose supervisor he they may were placed. ठीक है, ऐसा कोई इनएक्सपीरियंस्ड आदमी है या बंदा है जो कि डिस्ट्रिक्ट में काम कर रहा है, ठीक है, जो कि इनएक्सपीरियंस्ड है, जैसे कि अभी आप लोग जाएंगे माइंस में एज ए सुपरवाइजर जाते हैं, या फिर ऐसा कोई आदमी जो कि अभी अभी ऑपरेटर बना है, उसे बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, या फिर बेल्ट चलाने का एक्सपीरियंस नहीं है, या फिर डिस्ट्रिक्ट में हवा नापने का एक्सपीरियंस नहीं है, या फिर किसी भी ऐसी चीज़ का जो कि अभी फर्स्ट या सेकंड टाइम कर रहा है, तो वो क्या कहलाएगा, इनएक्सपीरियंस कहलाएगा। तो उसे आपको डायरेक्ट, डायरेक्ट उस काम के लिए नहीं छोड़ना है, उसे आप किसी न किसी सुपरविजन में ही रखेंगे। जैसे कि जब आप वीटी ट्रेनिंग करते हैं, वोकेशनल ट्रेनिंग जाते हैं, या फिर या फिर जो आप एक साल की पीजीपीटी डिग्री वाले करते हैं या फिर पीडीपीटी डिप्लोमा वाला करते हैं, एज पर सर्कुलर आपके साथ एक एक्सपीरियंस्ड आदमी माइंस में जाएगा, लेकिन जो कि माइंस में जाते वक्त आप लोग अकेले ही जाते होंगे मेरे हिसाब से। शुरुआत में आपको सेफ्टी ऑफिसर के द्वारा दो चार बार माइंस घुमा करके अकेले ही छोड़ दिया जाता है लावारिस की तरह। उसका कारण ये है क्योंकि आप उस नियम से अवगत नहीं रहते उस समय, और इसके साथ ही कोल इंडिया के पास Mining sirdar और ओवरमैन का इतना इतना मैन पावर नहीं है कि वह आपके साथ घूमने के लिए अंडरग्राउंड में एक आदमी को दे पाए। ठीक है, वैसे तो कोई भी ट्रेनिंग के लिए आए हुए लड़के के साथ मिनिमम क्वालिफिकेशन ओवरमैन होल्डर आदमी ही मिनिमम, इससे ऊपर ही आदमी आपके साथ इंस्पेक्शन या फिर माइंस को दिखाने के लिए जाएगा। ठीक है, इस पॉइंट पर मैं इस चीज को इंक्लूड कर रहा हूं। ठीक है सर, इनकेस आयुष शिवरे जी का कहना है सर इनकेस वो वर्कर मेरे अंदर मेरे अंदर ना हो और गलती कर, करे लिया तब भी उससे बाहर कर सकते हैं। देखिए, अगर वह वर्कर आपके अंदर नहीं है तो भी गलती से अगर कर रहा है, अगर वह पहली बार है, मैं क्या बोल रहा हूं, अगर वो इनएक्सपीरियंस्ड है तो उसे आप किसी न किसी सुपरवाइजर या सुपरविजन के साथ में ही आपको उसको ले जाना है या जाएगा वह। ठीक है, लेकिन जो एक्सपीरियंस्ड है जानबूझ की गलती करते हैं। कई लोग होते हैं जो कि कामचोर होते हैं बेटा, कि उन्हें बेटा उन्हें सिर्फ बेल, बेलचे का ही काम चाहिए। क्यों? क्योंकि वहाँ ऑपरेटर लाइन में चुपचाप बैठे रहना है, डिस्ट्रिक्ट का काम नहीं करना पसंद करते हैं। जनरली लोग केबल मैन में जो आप केबल उठाना पड़ता है उसमें जनरली लोग नहीं जाना जाते, नहीं जाना चाहते। क्यों? क्योंकि बार बार केबल उठाओ, आगे पीछे करो, मशीन के आगे पीछे घूमो, ठीक है, इस कारण से तो ऐसा कोई रहते हैं उन लोगों को आप बाहर कर सकते हैं। अब छठवां नंबर पॉइंट, पांचवा नंबर पॉइंट समझ में आ गया, ठीक है, कि ऐसा कोई बंदा जो कि उसे जो काम असाइन किया गया है वह काम नहीं करता है, ठीक है, तो ऐसी उसको आप बंदे को आप बाहर कर सकते हैं। छठवां नंबर क्या कर रहा है कि कोई भी इनएक्सपीरियंस जो बंदा है उसे आप किसी न किसी सुपरविजन के अंदर ही जाएगा और उस आदमी का नाम प्लस मान लीजिए कि सागर नाम का व्यक्ति है जो कि जो कि इनएक्सपीरियंस है और किसके सुपरविजन में है, मान लीजिए कि यहाँ पर प्रकाश कुमार महतो जी के सुपरविजन में है, तो दोनों का नाम आप लिख दीजिए। नेक्स्ट आइए, सेफ्टी मटेरियल। आयुष शिवहरे जी कहना है कि सर इन केस वो वर्कर मेरे अंदर ना हो और गलती करे, क्या तब भी उसे बाहर कर सकते हैं according to fifth point? According fifth point बिल्कुल आप बाहर कर सकते हैं। सातवां नंबर पॉइंट देखिए, अब इसमें फिर वही क्वेश्चन बनता है सेफ्टी मटेरियल्स। अब सेफ्टी मटेरियल्स की उपलब्धता, ठीक है, ये यहां पर क्या करना है कि ऐसा कोई भी सेफ्टी मटेरियल जिसकी आपके द्वारा, सरदार के द्वारा यह डेफिशिएंसी देखी जाती है, ऑब्जर्व की जाती है, तो उसका डिटेल्स आपको यहाँ देना है और आपने क्या एक्शन लिया उसकी जानकारी भी आपको यहाँ पास देनी है। अब सेफ्टी मटेरियल आपको अगर यही पूछ देता है, अगर आपको मान लीजिए यह पूछ देता है कि भैया सेफ्टी मटेरियल सरदार के द्वारा कौन-कौन से सेफ्टी मटेरियल की डेफिशिएंसी चेक की जाएगी और चार ऑप्शन दे देता है और पांचवा दे देता है नन ऑफ this, तो आप क्या करेंगे? इसीलिए इन चीजों को देखिए। सबसे पहले आपको टिम्बर, टिम्बर अगर वहां सपोर्ट है तो टिम्बर की व्यवस्था है कि नहीं है, या फुली उपलब्धता है कि नहीं है, डेफिशिएंसी तो नहीं है। अगर।